सो हेलो फ्रेंड्स, आप सबका फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ronit HSSC में इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी मीरपुर से जुड़ी हुई एक और नई अपडेट के साथ। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके दूसरे, चौथे, छठे सेमेस्टर के जो भी आपके एग्जामिनेशन होने हैं या फिर जिन स्टूडेंट्स के रीअपेयर रह गई थी। मेनली बात करने वाले हैं सिक्स सेमेस्टर के जो भी स्टूडेंट होने वाले हैं उनको जो है इंतज़ार है कि उनके रीअपेयर के फॉर्म कब निकलेंगे, कब वो एग्जाम देंगे। तो उसी के बिहाफ पे हम बात करने वाले हैं सेकेंड एंड फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स की भी। तो second, fourth and six semester यानी इवन सेमेस्टर के आपके एग्जाम कब होंगे B A, B S C, B com में, इसी में हम इंक्लूड करेंगे second and fourth semester PG को, जहाँ जहाँ आपके M M S C, M com की बात होने वाली है। तो मेनली हम बात करने वाले हैं दूसरे, चौथे, छठे सेमेस्टर का, चाहे आपका कोई भी कोर्स हो, लेकिन सेमेस्टर आपका सेकंड, फोर्थ एंड सिक्स्थ होने वाला है। सबसे पहले आपके रिजल्ट की बात करें, रिजल्ट अभी दो महीने पहले आपके रिजल्ट जारी हुए थे, स्टूडेंट्स के रीअपेयर आ गई, कोई एक सब्जेक्ट में रह गया। मेनली जो मुद्दा है वो सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के साथ हुआ। बहुत अच्छा पेपर देने के बाद भी उन स्टूडेंट्स के रीअपेयर आ गई, उनको ऐसा लगता है कितने नंबर में पास होता था, उन्होंने एग्ज़ाम बहुत अच्छा दिया। हालांकि जो स्टूडेंट्स थे उन्होंने एग्ज़ाम दिया, उसके बाद भी इंग्लिश में बहुत से स्टूडेंट्स के रीअपेयर आई। अगर बात करें साइंस के स्टूडेंट्स की तो उनके अगर फिजिक्स में आ गई तो उन्होंने फिजिक्स के तीन पेपर देने हैं, मैथ में आ गई तो मैथ के तीनों पेपर उन्होंने देने हैं। तो इंतज़ार है स्टूडेंट्स को बहुत लंबे टाइम का कि कब उनके एग्ज़ाम होंगे। तो उनका जो है डाउट मैं एक सबसे पहले क्लियर कर दूं कि आपने जो इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी मीरपुर है उन, उसकी जो है पॉलिसी बनी हुई है। पॉलिसी क्या है कि आपके हर तीन महीने बाद आपकी तीन महीने आपकी क्लासेस चलेंगी और तीन महीने बाद आपके जो है एग्जाम एक मंथ में ले लिए जाएंगे, यानी चार महीने की प्रोसेस है कंप्लीट एक जो आपका सेमेस्टर है उसकी। तो अभी आपके जो एग्जाम है वो चले हुए हैं पहले, तीसरे, पाँचवें के, तो फर्स्ट, थर्ड, फिफ्थ के, हालांकि फर्स्ट के अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, तीसरे, पाँचवें के आपके चले हुए हैं, फर्स्ट को भी आप इसमें इंक्लूड कर सकते हो। फरवरी तक आपके एग्जाम चलने वाले हैं। जैसे ही फरवरी का फर्स्ट वीक आएगा आपके सभी एग्जाम खत्म हो जाएंगे और फिर प्रैक्टिकल भी आपकी फरवरी के फर्स्ट वीक में ही मान लीजिए खत्म हो जाएंगी। उसके बाद आपकी जो प्रोसेस स्टार्ट होगी second, fourth and six semester के जो भी स्टूडेंट होंगे उनके लिए प्रोसेस स्टार्ट होने वाली है फरवरी के बाद, यानी फरवरी में तीन महीने आप और ऐड करेंगे तो आपके मई के लास्ट वीक तक आपकी जो है एग्जाम स्टार्ट होने की संभावनाएं बनती है। उसी बिहाफ पे आपकी ना ही तो अभी तो कोई टेंटेटिव डेट्स भी नहीं आई है, ना ही कोई शेड्यूल जारी किया है आपका। अभी फिलहाल पहले एक शेड्यूल आपका आ चुका है सेकंड, फोर्थ, सिक्स सेमेस्टर का, उसमें बताया गया था कि मई में आपके एग्जाम होंगे। उसी बिहाफ पे आपका फरवरी में सेशन ये स्टार्ट जो है खत्म होने वाला है, क्योंकि आपके एग्जाम वगैरह सब कुछ जो है खत्म हो जाएंगे। फरवरी के सेकंड वीक तक होगा, लेकिन फर्स्ट वीक आप मान सकते हो, फर्स्ट वीक से ही आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी second, fourth and six semester की। इसमें आप तीन महीने और ऐड करोगे फरवरी में तो मार्च, अप्रैल और मई, मई का वो महीना आता है जिसके लास्ट में आपके जो है एग्जाम की प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी, एग्जाम फॉर्म वगैरह भरने स्टार्ट हो जाएंगे, रेपर के फॉर्म वगैरह भरने स्टार्ट हो जाएंगे। तो जून के फर्स्ट वीक से ही आपके एग्जाम स्टार्ट होने की संभावनाएं हैं, यानी अभी भी आपके पास पूरे पूरे छः महीने आपके बाकी हैं।
छः महीने की अगर हम बात नहीं करेंगे तो आप मान सकते हो कि मई में ही आपके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे, फिर भी आपके पास पाँच महीने हैं, क्योंकि इन दो महीनों में आपके जो है एग्जाम चलने वाले हैं। फरवरी एक महीना ही तो आप मान सकते हो, लेकिन फरवरी का फर्स्ट वीक भी इसमें इंक्लूड होने वाला है। तो फरवरी के फर्स्ट वीक के बाद आपका दूसरा, चौथा, छठा सेमेस्टर है, इनकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी और ठीक तीन महीने बाद यानी फरवरी, मार्च और अप्रैल, ये तीन महीने आपकी क्लासेस लगेंगी दूसरे, चौथे और छठे सेमेस्टर की। उसके बाद मई में आपके एग्जाम होने की संभावनाएं बनती है। तो जो भी एग्जाम होने हैं आपके दूसरे, चौथे और छठे सेमेस्टर के, B A, B S C, B com की मेनली बात है, तो वो आपके मई में आपके एग्जाम स्टार्ट होने की संभावनाएं हैं। टेंटेटिव डेट्स आपकी मई में आने की संभावना है। जैसे आपके एग्जाम खत्म होते हैं फरवरी में आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा दूसरे, चौथे, छठे सेमेस्टर के एग्जाम को लेकर कि आपका दूसरा, चौथा और छठे सेमेस्टर के एग्जाम कब होंगे। आप टेंशन ना ले, आपके जो भी एग्जाम होने हैं मई के लास्ट वीक में और जून के फर्स्ट वीक में, लगभग आपके जून के लास्ट तक तो खत्म हो जाएंगे। यानी पाँचवें महीने में आपके मई में आपके एग्जाम जो है होने वाले हैं दूसरे, चौथे और छठे सेमेस्टर के। तो आप वेट कीजिए मई तक का, उससे पहले आपके एग्जाम होंगे पहले, तीसरे, पाँचवें के जो अभी चले हुए हैं, स्टार्ट हैं आपके। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आगे आने वाले अपडेट्स के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching, have a good day, wait for next video.